हेलो एवरीवन, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, अगर आप भी यूपी पॉलिटेक्निक फर्स्ट सेमेस्टर के एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं और आपके मन में कहीं ना कहीं डर आ रहा है कि आपकी अभी तक Applied Maths फर्स्ट अच्छे से प्रिपेयर नहीं हो पाई है, बहुत सारी कैटेगरी के स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख रहे होंगे। हो सकता है आप उस कैटेगरी में आते हैं कि आप चाहते थे कि हम Applied Maths में फुल मार्क्स ऑब्टेन करेंगे, लेकिन अभी उस लेवल की आपकी प्रिपरेशन नहीं हो पाई है, या आपको ऐसा लग रहा है कहीं मेरा बैग ना लग जाए, या आप इस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं कि अभी तक आप लोगों ने कुछ भी नहीं पढ़ा है, तो डियर स्टूडेंट्स आप सभी लोगों के लिए वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो के माध्यम से हम आपको एक ऐसी स्टडी प्लान प्रोवाइड कराने वाले हैं जिसको अगर आप बचे हुए दिनों में दस से पंद्रह दिन जो आपके पास बचे हुए हैं उनमें ही इसको फॉलो करते हैं, आपको हंड्रेड परसेंट सफलता मिलेगी। साथ ही साथ आप जितना नंबर चाहते हैं उतना नंबर आप फोड़ के आएंगे, आपको कोई टेंशन नहीं लेने की जरूरत है। बस जो मैं आपको प्रोवाइड कराने वाला हूं उसको ध्यान से समझिएगा और मेरे साथ उसको करने का पूरा प्रयास करिएगा। अगर आप ऐसा कर पाएंगे तो आप जितना नंबर चाहेंगे उतना नंबर आपको मिलेगा, ये मेरी गारंटी है। Applied Maths में सबसे ज्यादा नंबर आप लोग पाओगे, ये मेरी गारंटी है। आइए ध्यान से समझिए कौन सा स्टडी प्लान है। डियर स्टूडेंट ध्यान से समझिएगा, ये वीडियो आपके लिए टर्निंग पॉइंट हो सकता है, आपकी जिंदगी बना सकता है, इसलिए खूब ध्यान से हमारी बातों को समझिएगा और पूरा प्रयास करिएगा इसको आप फॉलो करेंगे। अगर फॉलो करेंगे तो हंड्रेड परसेंट सफलता मिलेगी, जो चाहेंगे वो मिलेगा, आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। आइए समझिए डियर स्टूडेंट, देखिए यहां पर हमने लिखा है best study plan for ninety five percent plus marks. ninety five percent से अधिक मार्क्स भी आप ऑब्टेन कर सकते हैं। अब ध्यान से समझिएगा डियर स्टूडेंट्स, यहां पर आपके सिलेबस की जो फाइव यूनिट्स हैं उनको हमने लिख रखा है। ध्यान से समझिएगा मैंने क्या स्टडी प्लान आप लोगों के लिए प्रोवाइड कराने का प्रयास किया है, उसको आप समझिएगा और फॉलो करिएगा। Then मुझे बताइएगा एग्जाम के बाद आपको कितना ज़्यादा प्रॉफिट इससे हुआ है। Unit first, unit second, unit third, fourth and fifth. First unit dear students आपका बीजगणित अलजेब्रा फर्स्ट है, सेकेंड यूनिट आपके बीजगणित सेकेंड अर्थात अलजेब्रा सेकेंड है, थर्ड यूनिट आपके डियर स्टूडेंट्स त्रिकोणमिति अर्थात ट्रिग्नोमेट्री है, फोर्थ यूनिट आपकी अवकलन गणित है या अवकल गणित जिसको हम लोग डिफरेंशियल कैलकुलस कहते हैं, फिफ्थ यूनिट जो है डियर स्टूडेंट्स उसको अवकल गणित डिफरेंशियल कैलकुलस सेकंड कहते हैं। अब आप देखिए ध्यान से, इन सभी के सभी चैप्टर्स में से मैं ये आपको पढ़ा चुका हूं, ये आपको पढ़ा चुका हूं, ये आपको पढ़ा चुका हूं, ये मैं अभी पढ़ा रहा हूं और उसके बाद एक यूनिट ये बची हुई है जिसकी क्लास आपको पता होना चाहिए डियर स्टूडेंट्स कि सेवन पीएम पर रेगुलर आपको मैं प्रोवाइड करा रहा हूं। तो इधर तो सिलेबस आगे बढ़ ही रहा है, लेकिन ये जो थ्री यूनिट या फोर यूनिट अभी एक दो दिन में कंप्लीट हो जाएगी। ये जो फोर यूनिट आपने कंप्लीट किया, जो मुझसे पढ़ा या कहीं से भी पढ़ा, क्या वो आपको अच्छे से प्रिपेयर है या नहीं है, कैसे पता चलेगा? डियर स्टूडेंट्स एग्जाम के पहले पूरी बुक पढ़ने का टाइम नहीं होता है, इसलिए मैं आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज लॉन्च करने वाला हूं। वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज क्या होगी ध्यान से समझिएगा डियर स्टूडेंट्स। मैं डेली आपको एक डेली आपको मैं एक लेक्चर प्रोवाइड कराऊंगा। ध्यान देना डियर स्टूडेंट्स, वन लेक्चर प्रोवाइड कराऊंगा, वो Applied Maths के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का होगा। और डियर स्टूडेंट, जैसे हमारे पास यूनिट फर्स्ट है, इसके बिहाफ पर मैं आपको दो लेक्चर दूंगा जिसमें वो सभी के सभी क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर में पूछे जा चुके हैं उन सब का सोल्यूशन आपको प्रोवाइड कराऊंगा, जिसको आपको देखना होगा। ठीक है, ऐसे ही सेकेंड यूनिट के लिए दो लेक्चर होगा, थर्ड के लिए दो लेक्चर होगा, और साथ ही साथ डियर स्टूडेंट्स आपके फोर्थ के लिए भी दो लेक्चर होगा और फिफ्थ यूनिट के लिए भी कितना लेक्चर होगा, दो लेक्चर होगा। अब आप देख सकेंगे ये दो लेक्चर जब दो दिन में होगा तो हमारे टेन डेज इसमें जाएंगे, मींस दस दिन लगातार आपको हमारे साथ जुड़ना है और इन पांच के पांचों चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को मेरे द्वारा आपको सीखना है। मैं केवल क्वेश्चन नहीं प्रोवाइड कराऊंगा, क्वेश्चन प्रोवाइड कराऊंगा, साथ ही साथ उसका सोल्यूशन भी प्रोवाइड कराऊंगा। अगर आप लोगों ने इस दस के दसों लेक्चर को ईमानदारी से सीखा, समझा और जाना और उन क्वेश्चन को नोट कर लिया और समझ लिया, तो आप ये मान के चलिए कि सेवेंटी परसेंट प्लस मार्क्स तो आपके ऐसे ही आ जाएंगे। अब ये दस दिन तो हमारा इसमें चला गया। अगली चीज, कब होगा ये लेक्चर, किस टाइमिंग पे होगा, सब कुछ बताने वाले हूं, पहले मेरी बात सुनिए। देखो डियर स्टूडेंट्स, मैं आपको अच्छे अच्छे मटेरियल प्रोवाइड करा सकता हूं, लेकिन पढ़ना तो आपको ही पड़ेगा, वो सब कुछ बताऊंगा, ध्यान से सुनते चलना डियर स्टूडेंट्स। अब देखिए ये दस दिन हमारे हो गए। पहले दिन पहली यूनिट का आपको फर्स्ट देखिए लेवल वन और लेवल टू करके क्वेश्चन मैं आपको प्रोवाइड करूंगा। लेवल वन में इजी क्वेश्चन होंगे, लेवल टू में उससे अच्छे क्वेश्चन होंगे। वैसे ही यूनिट सेकंड में भी लेवल वन और लेवल टू होगा, यूनिट थर्ड में भी लेवल वन और लेवल टू होगा, यूनिट फोर्थ में भी लेवल वन लेवल टू होगा, यूनिट फिफ्थ में लेवल वन लेवल टू होगा। तो इस तरीके से पांचों की पांच यूनिट की वो सभी के सभी क्वेश्चन आपकी मुट्ठी में होंगे जो कभी ना कभी आपके एग्जाम में पूछे गए होंगे। उससे आपको आइडिया लग जाएगा और आपकी प्रिपरेशन बेस्ट हो जाएगी। इससे मैंने पूछा, आपसे बोला कि सेवेंटी परसेंट या प्लस मार्क्स आप ऑब्टेन कर पाएंगे। अब बचा हुआ दस दिन आपका चला गया। आज डियर स्टूडेंट्स आप इस लेक्चर को देख रहे हैं, ये फिफ्टींथ है, सिक्सटीन से ये सीरीज स्टार्ट होगी और आपको पता है कि आपका ये महीना जो है वो ट्वेंटी एट डे का होगा, तो बारह दिन यहाँ पर आपके पास बचेंगे। अगर हम उधर तीन दिन और ले लेते हैं तो पंद्रह दिन हमारे पास हैं, जिसमें से टेन डेज मैंने आपको यहाँ पर दे दिया। अब बचे हुए जो पांच दिन हैं, बचे हुए जो पांच दिन हैं उसमें मैं पूरा प्रयास करूंगा कि मिनिमम दो, दो मॉडल पेपर सॉल्व करके आपको प्रोवाइड कराऊं। साथ ही साथ अगर आपका अच्छा रिस्पांस रहा तो डेली मैं एक मॉडल पेपर का सोल्यूशन आपको प्रोवाइड करा दूंगा, जिससे आपकी प्रिपरेशन नेक्स्ट लेवल पे हो जाएगी। देन आपको 95% प्लस मार्क्स ऑब्टेन करने में कोई समस्या नहीं होगी, ये मेरी गारंटी है। तो ये रहा स्टडी प्लान जो आपको समझ में आया होगा। अब आपके माइंड में कई सारे डाउट्स आ रहे होंगे, दो चीजें आपको करनी तो मैंने समझा दिया। पहले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का कलेक्शन तैयार करना है, उसको सॉल्व करना है, साथ ही साथ जो पांच दिन हमारे पास बचेंगे उस पाँच दिन में हमें मॉडल पेपर को सॉल्व करना है। बाकी अदर सब्जेक्ट के लिए भी मैं नोट्स आपके लिए प्रिपेयर कर रहा हूं, काफी हद तक हो चुकी है, आपको मिलना स्टार्ट हो जाएगा आज शाम से ही। आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, एकदम जबरदस्त नोट दे रहा हूं। उसका भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको पीडीएफ के फॉर्म में प्रोवाइड कराऊंगा, आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा। अभी पहले इसके लिए आप लोग समझ लीजिए। इतनी बातें क्लियर हो गई। अब बात यह आती है डियर स्टूडेंट्स, कई सारे कहेंगे इतना कर लेंगे हम नंबर पा जाएंगे। अरे इतना कर लोगे तब पा जाओगे ना। रेगुलर टाइम पर आकर के इन सभी क्वेश्चन को सीखोगे, उसको नोट करोगे, उस पर प्रैक्टिस करोगे, आपके मन का डर खत्म हो जाएगा। डियर स्टूडेंट्स, कई सारे लोग आएंगे, चार पांच क्वेश्चन आपको बता देंगे, कहेंगे यही क्वेश्चन अब की बार एग्जाम में आएगा। ऐसा कुछ नहीं है यार, आपको अंदाजा बताया जा सकता है। कोई जो पेपर बनाने वाला है ना वो भी नहीं बता सकता कि अब की बार कौन सा क्वेश्चन आएगा, क्योंकि पेपर बनाने के लिए कई सारे टीचर मिल करके पेपर को बनाते हैं और किसका पेपर आ जाएगा, आपस में मिला करके पेपर आ जाएगा, किसी को पता नहीं होता है। सो आपको प्रिपरेशन अपनी अच्छी करनी है, आपकी प्रिपरेशन, आपकी तैयारी अच्छी होगी तभी आप अच्छे मार्क्स को ऑब्टेन कर सकते हो। और इस समय आप आपको हार्ड वर्क नहीं स्मार्ट वर्क करने की जरूरत है। अब बात को समझ लीजिए डियर स्टूडेंट्स। अब जो आपका 16 ऑफ फरवरी को जो क्लास होने वाली है, ध्यान सुनिए हमारी बात को, 16 ऑफ फरवरी की जो क्लास होने वाली है उसमें यूनिट फर्स्ट के हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व कराएंगे। अब यूनिट फर्स्ट में जो अलजेब्रा है आपकी, जिसमें आपकी समांतर श्रेणी, गुणोत्तर श्रेणी ये सब आती है और उसके अंदर सारणिक आता है, तो डियर स्टूडेंट्स वह चैप्टर आपको पहले एक बार तैयार होना चाहिए। आई होप आप लोगों ने पढ़ा होगा, मुझसे ही पढ़ा होगा। अगर नहीं पढ़ा होगा तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगा, वहां पर आपकी जो यूनिट फर्स्ट अलजेब्रा के जितने भी लेक्चर्स हैं मैं आपको वहां पे दे दूंगा। आज ही इसी लेक्चर के जस्ट बाद सभी लेक्चर्स को देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा, जिससे कल जब मैं इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को आपको सॉल्व कराऊं तो आपको कोई समस्या ना हो। बाकी आपके पास टाइम बचता है तो और सारे चैप्टर की भी प्लेलिस्ट बनी है, आप उसको देख करके देख सकते हैं। और आपको तैयार है देन आप डायरेक्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे आकर के अटैक कर सकते हैं, उसको आप लोग समझ सकते हैं। डियर स्टूडेंट्स, आशा करते हैं आपको ये सारी बातें समझ में आ गई होंगी। अब एक बात आपके दिमाग में और चल रही होगी कि सर ये जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का हमारे सामने एक सिस्टम बना हुआ है, जो स्टडी प्लान आप प्रोवाइड करा रहे हैं, इसकी टाइमिंग क्या होगी, किस टाइम पर आप हम लोगों को लेक्चर प्रोवाइड कराएंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, मैं हमेशा से बोलता हूं कि क्लासेस ऑन योर डिमांड, जिस टाइम पर आप क्लास चाहते हैं उस टाइम पर मैं आपको क्लास प्रोवाइड कराऊंगा, क्योंकि डियर स्टूडेंट्स मेरा ये मानना है कि मैं कितनी भी मेहनत करके क्लास को प्रोवाइड कराऊं और अगर हमारे स्टूडेंट्स उस क्लास को देखते ही नहीं है, उस टाइम पर वो अवेलेबल ही नहीं है, तो मैं कितना भी अच्छा मटेरियल आपको प्रोवाइड करा दूं वो आपके किसी काम का नहीं है। तो डियर स्टूडेंट्स, कमेंट सेक्शन में फटाफट से आप लोग बताइए किस टाइम पर आप इस लेक्चर को चाहते हैं। बाकी आपका जो मैथ्स का लेक्चर सेवन पी एम पे चल रहा है ना, वो रेगुलर चलता रहेगा और आपको सिलेबस टाइम के अंदर कंप्लीट करके मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, उसकी टेंशन आप मत लीजिए।
बाकी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज मैं आपके लिए स्टार्ट कर रहा हूं उसके लिए आप सभी लोगों को कमेंट सेक्शन में आकर के मुझे बताना है कि वह टाइमिंग क्या होगी, इवनिंग की होगी या मॉर्निंग की होगी। उसमें मेजॉरिटी ऑफ स्टूडेंट्स जिस टाइम को प्रीफर करेंगे उस टाइम पर मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज प्रोवाइड करा दूंगा, लेकिन लेट मत करिए। और साथ ही साथ डियर स्टूडेंट्स, अगर आपको ये अनाउंसमेंट, ये जो सीरीज मैं आप लोगों के लिए लॉन्च कर रहा हूं, अगर ये आपको पसंद आ रही है तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जो पॉलिटेक्निक फर्स्ट सेमेस्टर का एग्जाम देने जा रहे हैं, जो डरे हुए हैं, उनके मन का डर समाप्त हो सके और हमारे साथ मिलकर के, आपके साथ मिलकर के अच्छी से तैयारी कर सकें और अच्छे से अच्छा मार्क्स वो लोग जरूर से जरूर ऑब्टेन कर सकें। तो ठीक है डियर स्टूडेंट्स, आज के इस छोटे से वीडियो में बस इतना ही। एकदम जुनून के साथ, उत्साह के साथ स्टार्ट हो जाइए। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, शानदार रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते जरूर रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। All the best.